नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आपको अपने किसी भी एप को VPN मोड में कैसे यूज़ कर सकते हैं और इंटरनेट सर्फिंग अनॉनिमसली कर सकते हैं अगर आपको प्राइवेसी की ज्यादा चिंता है तो उसके ज्यादिकली करता है कि आपको टोरनेटवर्क से कनेक्ट कर देता है और कैसे काम करता आया आपको बताता हूं तो इसको आपको ऊपन करना है और बोट Topan करेंगे तो कुछ तरह से अपको इसको इन्टर्ल देकने को मिल जाएगा तो आप स्टाट पे यहाँ पे मिन कोडिकर करेंगे setting मील पे तो आप यहां पर देखिए जो जो एफ है आप यूज कर रहे हैं उनकी लिस्ट आप दिखा देगा आप इन में से जिस एप को भी वीपीन मोड में अगर यूज करना है आप सीधा यहां पे क्लिक कीजिए और उस एप को भी वीपीन मॉडवें यूज कर सकते हैं उसके लिए सबसे पहले आपको इसको स्टार्ट पे कलिक करना और लगी को स्टार्ट करना पड़ेगा और इसको स्टार्ट करते यह आप त और नेटवर्क से connect हो जाएंगे एक बार स्टार्ट हो गाद में देखे और बॉटिस इस्टार्टिंग उसके बास में आपको VPN Mode on करना है कि एक्षान के विप और मूड करने के बाद एक प्चाट हो और ठीक अभी हो गया उसके बाद में देखे हमारा VPN मोड भी आउन हो गया तो मैंने अभी हाल फिलाल में सिर्फ Google Chrome को Tor Enabled Apps की लिस्ट में वो कर रखा है इसको VPN मोड में सिर्फ Google Chrome को ही मैंने डाल रखा है और भी अगर आप एप को आप VPN मोड में डालना चाहिए तो यहां से आप सिंपली क्लिक करके आप VPN मोड में डालके एक्सेस कर सकते हैं तो इसकी मदद से क्या होगा ऐसा करने से जो ब्लॉक्ट वेब साइट होती है उनको भी आप सर्फ कर सकते हैं इजिली चाहें टोरेंट से फिल्म में डाउनलोड करना हो या फिर कोई काम होई जिली आप से गूगल क्रोम में कर सकते हैं और बाकी जो कोई पी एप आपको वीपेंड मोड में यूज करना है आप और बाट की मदद से यूज कर सकते हैं तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं इसकी रेटिंग देखें तो रेटिंग भी बहुत अच्छी है और एक करोन से ज्यादा डाउनलोड से इसके टैन मिलियन डाउनलोड से एक मिनट अब देखें यहां पर टैन मिलियन डाउनलोड से और फॉर फॉइंट टू की रेटिंग है और इसे अपका नाम है और बाट प्रॉक्सी विद्ट टॉर तो अगर आप जो है इंटरनेट अनॉनिमसली सर्फ करना चाहते हैं तो इसका इ करता हूं आप लोग को यह वीडियो पसंद आएगा और दोस्तों चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए लाइक जरूर कीजिए और कमेंट करके बताएए कैसा लगा धरन्यवाद